हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज है मेरे पास खादी नेचुरल का हीना रोजमेरी ऑयल, जिसका उपयोग मैंने दो महीने किया है और अब मैं इसका Honest Review करने जा रहा हूँ। सो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। Henna rosemary oil khadi natural का ऑयल है, जो एक खादी की ओरिजिनल यूनिट है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि ये कोई डुप्लीकेट प्रोडक्ट है। और ये ऑयल पैराबीन और मिनरल फ्री ऑयल है। करीब दो महीने पहले मैंने ये ऑयल ख़रीदा था। मैं अभी भी ये ऑयल इस्तेमाल कर रहा हूँ। पर्सनली मुझे ये ऑयल काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि ये बालों में काफ़ी इफ़ेक्टिव है, जैसे डैंड्रफ, हेयर फॉल, सफ़ेद बाल जैसी समस्याओं में काफ़ी ज़्यादा उपयोगी है और ये स्कैल्प को हेल्दी रखता है। यह ऑयल पतला है। इस ऑयल की मुझे सिर्फ एक ही चीज़ अच्छी नहीं लगती, वो है इसकी खुशबू, जो बहुत ही ज़्यादा तेज़ है। इस ऑयल की नेचुरल फ्रेगरेंस है, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग है। खासकर लेडीज़ को इसकी फ्रेगरेंस बिल्कुल पसंद नहीं आएगी। तो दोस्तों, ये सिर्फ एक पॉइंट है जो मुझे एक अच्छा नहीं लगा इस ऑयल का। इसको इस्तेमाल कैसे करना है, क्या है सही तरीका, तो दोस्तों सिंपल है। रात को सोने से पहले अच्छे से हल्के हाथों से स्कैल्प में मसाज करें, उसके बाद मॉर्निंग को शैम्पू से हेयर वॉश कर ले, तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा और आपके बाल स्वस्थ लगेंगे, आपका स्कैल्प भी स्वस्थ रहेगा। मैं भी ऐसे ही इस्तेमाल करता हूँ, चाहे कोई भी ऑयल हो। कुछ लोग क्या करते हैं, बालों में तेल लगाकर कुछ दिन ऐसे ही छोड़ देते हैं, हेयर वॉश नहीं करते, जो बिल्कुल गलत तरीका है। ऐसा करने से बालों और स्कैल्प में धूल जम जाती है, जिसके कारण डैंड्रफ, हेयर फॉल, खुजली जैसी समस्या होती है स्कैल्प में। तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। इसकी कीमत की बात करें, ऑनलाइन इसकी प्राइस चेंज होती रहती है। अमेज़ोन पर फ़िलहाल अभी तीन सौ बीस रुपये में ये हेयर ऑयल मिल रहा है, लेकिन और इसकी ऑफिशियल साइट पर तो ये तीन सौ सेवेंटी फाइव रुपीज़ का है। तो मुझे कितने में मिला और मैंने कहाँ से ख़रीदा, तो मैंने ये फॉक्सी से ख़रीदा था, जो एक ट्रस्टेड वेबसाइट है। वहाँ मुझे ये दो सौ सत्तर रुपये में मिला था। कुछ लोग बोलते हैं फॉक्सी पर डुप्लीकेट प्रोडक्ट मिलते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। मैंने प्रोडक्ट चेक किया था, सौ परसेंट ओरिजिनल प्रोडक्ट है प्रोडक्ट है। आप चाहे तो फॉक्सी से ख़रीद सकते हैं बेझिझक। तो दोस्तों, यह था khadi natural henna rosemary oil का मेरा Honest Review. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं ऐसे ही एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखें और अपनी फैमिली का भी।